जिसको हाई कोर्ट ने कह दिया, यहाँ तक कमेंट्री कर दिया कि भाई स्वामी वासुदेवानंद जी, आप तो संत लाग नहीं है, माननीय इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि आप तो आपको तो संन्यासी भी नहीं कहा जा सकता। ये इनका जीवन विवाहिक है, विवाह किए हुए हैं, पेंशन लेते हैं, इनको उस पद पर बना करके नकली शंकराचार्य ये बनाए हुए हैं। इन्हीं लोगों ने चंपत राय ने उनको पत्र भेजा है। चार समय का वो है, यही भगवान राम इन सबको दंडित करेंगे जो भी भगवान राम के बारे में उल्टा पुल्टा बोला है। और ये भी बता दें, जो राम मंदिर आप देख रहे हैं ना, राम मंदिर देख रहे हैं ना, तो मोदी जी उसमें कुछ किए हैं।
नियमों के नाम पे शोषण हो रहा है। आपकी गाड़ी सिकरीगंज में खड़ी है, आप ही के साथ हुआ था ना?
हाँ, मेरे साथ हुआ था।
सिकरीगंज में खड़ी थी और गोरखपुर में चालान हो जा रहा है। ये सब चीज़ें आस, आसानी से हो जाएँगी और अधिकारियों पे कोई नकेल कसने वाला नहीं होगा।
गोरख गोरखपुर गोरखपुर खड़ी थी। क्या अब भगवान राम के ऊपर इतना अच्छा तमाशा हो रहा है, इतना अच्छा तमाशा हो रहा है इस समय भगवान राम के नाम पे, जिसको आप उम्मीद नहीं कर सकते।
हम्म हम्म
ये सब एजेंट हैं बीजेपी के, जितना गरियाएंगे सब हिंदू।
हम्म। आ, क्या नाम हुआ पहले आप नाम बता दीजिए।
मनीष पांडे एडवोकेट।
स्वामी प्रसाद मौर्य वाला आपने बयान सुना, अन्य नेताओं का भी बयान सुने होंगे, और भारतीय जनता पार्टी सत्ता में है, केंद्र में भी राज्य में भी। राम के बारे में चाहे सनातन धर्म के बारे में इतना ज़्यादा कुछ बोल दिया जा रहा है और लोग सुन ले रहे हैं, समझ में आ रहा है आपको?
देखिए, ऐसा है कि हम लोग बचपन में गांव में मनोरंजन का कोई साधन नहीं था, बचपन में हम गांव में रहे हैं।
हम्म।
वहाँ बंदर आता था, भालू आता था, एक मदारी आता था, वो बंदर को ऐसे डमरू बजाता था, बंदर को गुलाटी मरवाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सब राजनेता और सब राजनीतिक पार्टियां मिल करके, यहाँ तक कि भाजपा भी हिंदुओं को केवल उसी बंदर की तरह गुलाटी मरवा रही है और हिंदू गुलाटी मार के ये सोच रहा है कि हम बहुत बड़े भक्त हो गए हैं भगवान राम के।
हम्म। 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 हम्म।
भगवान राम के विरोधी जो है, जब सत्ता दल के साथ बैठता है, जो ये कहता है कि भगवान राम श्रृंगी ऋषि के पुत्र थे, तो ऐसे में आप और विपक्षियों से क्या उम्मीद करेंगे?
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी।
संजय निषाद ने बयान दिया था।
संजय निषाद ने बयान भगवान के बारे में दिया, इस पार्टी ने क्या किया?
हाँ। बगल में तो बैठते हैं मंचों पे।
हाँ, बैठते हैं, जबकि विनय पत्रिका में तुलसीदास जी ने कहा नहीं, बगल में नहीं, ये सजा नहीं है, ये मजा है, ये वो मजा पा रहे हैं, अपने बाल बच्चों को स्थापित कर रहे हैं।
हम्म। तो ये सजा नहीं है, बगल में बैठा दी, इससे बड़ी सजा क्या होगी? हाँ हाँ।
हम देखिए किसी के विरोधी नहीं है, लेकिन जो भगवान राम का विरोधी है उस सब के विरोधी हम हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और भगवान राम के ऊपर इतना अच्छा तमाशा हो रहा है, इतना अच्छा तमाशा हो रहा है इस समय भगवान राम के नाम पे, जिसको आप उम्मीद नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
ये सब एजेंट हैं बीजेपी के, जितना गरियाएंगे सब हिंदुओं को, उतना हिंदू जो है ध्रुवीकरण होगा, हिंदुओं का ध्रुवीकरण होगा, और ध्रुवीकरण होगा उसका लाभ किसको मिलेगा?
हम्म। हम्म।
बीजेपी को मिलेगा।
हम्म।
ये भगवान
उसके बाद उसके बाद से फिर जो है, जब हिंदू हिंदू होगा, इसके बाद गोरखपुर में ठेले वाले को हटाया जा रहा है कि किसका ज़मीन का नाम है, के नाम पे किसका शोषण हो रहा है, नियमों के नाम पे शोषण हो रहा है। आपकी गाड़ी सिकरीगंज में खड़ी है, आप ही के साथ हुआ था ना, सिकरीगंज में खड़ी थी और गोरखपुर में चालान हो जा रहा है।
हाँ, मेरे साथ हुआ था।
ये सब चीज़ें आस, आसानी से हो जाएंगी और अधिकारियों पे कोई नकेल कसने वाला नहीं होगा।
गोरख गोरखपुर गोरखपुर खड़ी थी। देखिए, ऐसा है कि पहले ये होता था कि
हम्म।
जब और दलों के सरकार थे तो उसमें एक आदमी के अलावा और भी तमाम आदमी जिम्मेदार होते थे जो इन पर नकेल कसते थे।
हाँ। हम्म।
अब इस समय एक पूज्यपाद योगी आदित्यनाथ जी के हाथ में पूरा होल सोल है, अधिकारियों का मन बढ़ा हुआ है।
हम्म। हम्म।
और अधिकारियों का मन इतना बढ़ा हुआ है, उनको पता महाराज जी के पास समय है नहीं, वो बेचारे अकेले कहाँ कहाँ जाएंगे। वो तो व्यक्तिगत बहुत ईमानदार आदमी है और पीठ के पीठाधीश्वर है, उनके प्रति हृदय से श्रद्धा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी जो उनके साथी नेता हैं उनके पास पावर है नहीं कि वो इन लोगों की जान,
अरे उनसे एक एच डी एम तक नहीं डटा पाता है, एठे एठे एठ वीसी तक नहीं डटा पाता है,
हाँ डटा नहीं पाता है, डटा नहीं पाता, उनको उल्टा दरोगा सिपाही डांट देते हैं, उनके में दम नहीं है कि वो कोई काम करा पाए, समझ रहे हैं, वो कोई दम नहीं काम करा पाए। रही बात इनकी जो पावर का मिसयूज हो रहा है तो वो तो बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है। इतना बड़ा मिसयूज हो रहा है कि आपका जिस अधिकारी को पावर नहीं है कोई भी काम करने का, उसके उसके बाबा के पीढ़ी के, उसके बाबा के बाबा के पीढ़ी के अधिकारी को पावर है, वो पावर न जाने किस कानून के तहत वो प्रत्यायोजित हो गया है, यानी डेलीगेट हो गया है। एक सिपाही चालान कर रहा आपका, सिपाही चालान कर रहा आपका, आपका सिपाही लेके घूम रहा है, वो जहाँ चाहेगा मोबाइल से खींच देगा और पता चला फलाने इंस्पेक्टर ने इसको बुक कर दिया। तो ये सब तो बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है। अत्याचार समय का वो है, यही भगवान राम इन सबको दंडित करेंगे जो भी भगवान राम के बारे में उल्टा पुल्टा बोला है। और ये भी बता दें, जो राम मंदिर आप देख रहे हैं ना, राम मंदिर देख रहे हैं ना, तो मोदी जी उसमें कुछ किए हैं, हम किसी पार्टी के नहीं हैं, हम हम वोटर हैं बीजेपी के, हम उस जमाने में झंडा बैनर टांगे हैं यहाँ पर शहर में जब छोटे थे, समझ रहे हैं, कुछ नहीं था, कुछ नहीं था।
जब बीजेपी का अस्तित्व ही नहीं था।
सुनिए, इसके बाद, इसके बाद जो है, सुनिए, इसके बाद क्या हुआ कि भाई देखिए, वो जितना ये लोग तमाशा किए हुए हैं इनका भाई लेकर चले आडवाणी जी, आडवाणी जी गायब। अब पता चला पिसान लगा के भंडारी बन रहे चंपत राय, जमीन के और के पैसा के और के मालिक के और बा, घी जितना डालना होतना डालना है घी ये लोग। और कह रहे हैं मैं इनको बुलाऊंगा उनको, सारे नकली साधु संतों का जमावड़ा लगा रहे हैं सब, उन लोगों को लगा रहे हैं जो एन के प्रकार ने पब्लिक को बेवकूफ़ बना सके, जो पीठ के असली पीठाधीश्वर हैं, जो परंपरा के संत हैं, किसी का भी आह्वान इन लोगों ने नहीं किया है। और सुन लीजिए, हमारे बुजुर्ग चार धाम जाते थे, चार धाम हमारे बुजुर्ग जाते थे, चार धाम के आदि गुरु शंकराचार्य जी ने 2500 साल पहले चार आमनाय पीठ बनाया, चतुर्आम्नाय पीठ कहा गया उसको, जिसपे हमारे चारों वेद रखे गए। ये बात आप अच्छे से समझ लीजिए, आम पब्लिक कम समझती जो मैं बता रहा हूँ। चारों पीठ पे चार हमारे वेद रखे गए, उन वेदों के संरक्षण के लिए, उनके भाष्य के लिए हमारे मठाम्नाय महानुशासनम आदिगुरु शंकराचार्य जी ने लिखा। उसके नियम क्या थे कि भाई जो चार वेद, छह वेदांग, एक सौ आठ, एक सौ और अट्ठारह पुराण का विशारद हासिल हो, बाल ब्रह्मचारी हो और बचपन से उसी मेधा में वो पढ़ा हो, समझ रहे हैं, वो व्यक्ति जो है नैष्ठिक ब्रह्मचर्य लेगा और दंड संन्यास लेगा, तब दंड संन्यास के बाद शंकराचार्य के पद पर बनेगा।
स्वामी वासुदेवानंद, जिसको हाई कोर्ट ने कह दिया, यहाँ तक कमेंट्री कर दिया कि भाई स्वामी वासुदेवानंद जी, आप तो संत लाग नहीं है, माननीय इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि आप तो आपको तो संन्यासी भी नहीं कहा जा सकता। ये इनका जीवन विवाहिक है, विवाह किए हुए हैं, पेंशन लेते हैं, इनको उस पद पर बना करके नकली शंकराचार्य ये बनाए हुए हैं। इन्हीं लोगों ने चंपत राय ने उनको पत्र भेजा है। पूरी पीठाधीश्वर पूज्यपाद स्वामी श्री निश्चलानंद श्री सरस्वती जी महाराज, बताइए शंकराचार्य, वयोवृद्ध शंकराचार्य, उनको उनको, उनके नाम पर एक दूसरी पूरी पीठ का शंकराचार्य नकली अपराधी घूम रहा था, इसी मथुरा में योगी जी के बगल में बैठा था। जब उनको लिख करके दिया गया तो भी गुजरात में गया। उस समय के जो महापात्रा थे, उस समय के गुजरात के उड़ीसा के पुरी के ही थे, जो डीजीपी थे, उन्होंने कहा हम इनको पकड़ेंगे। पकड़ेंगे तो उसको शासन ने मना कर दिया कि आप इनके खिलाफ कुछ नहीं करेंगे। तो जब आप खुद महिमा मंडन करने तुले हैं, ये जो कालनेमी है, कालनेमी जैसे भगवान राम के टाइम कालनेमी था जो चला था छल कर रहे हैं हनुमान जी महाराज का, कालनेमियों को ये ला रहे हैं, जो साधु संत अब वहाँ दिखाई दे रहे हैं, कालनेमियों के असली साधु संतों का कहीं पदार्पण नहीं है। पराशरन जी गायब हैं जिसने वहाँ लड़ा। आप उठा करके सुप्रीम कोर्ट का आदेश पढ़ लीजिए, वर्तमान ज्योतिष पीठ के शंकराचार्य जो वर्तमान में है और महा मठामनाय महानुशासन के शास्त्र के संविधान के अनुसार जिनको बनाया गया है। मठामनाय महानुशासन आदिगुरु शंकराचार्य जी ने मठामनाय महानुशासनम लिखा था, मठामनाय महासेतु लिखा था, समझ रहे हैं। उसमें जो बनाया हुआ था उन्होंने, उसके हिसाब से जो है वो पूज्यपाद स्वामी श्री मुक्तेश्वरानंद सरस्वती जी महाराज हैं, ठीक है। उनका नाम हटा करके ये सब उनको उनको हटा रहे, जितने सारे शंकराचार्य बेइज्जत कर रहे हैं, किसी एक का मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, मैं सारे शंकराचार्य, किसी का कोई भी वो नहीं है। और आप चले भगवान राम का वो करने, भगवान राम का शरीर प्राण प्रतिष्ठा करने चले हैं आप। भगवान का जो विग्रह होता है उसका शरीर वो देव मंदिर होता है, मंदिर तो पूरा बना नहीं, तुम प्रतिष्ठा किसकी करोगे, प्राण प्रतिष्ठा किसकी करोगे? शास्त्रों ने वेदों ने अनुमति दी है, किसकी हमारे वहाँ नहीं।
अरे तो चौबीस का चुनाव है, बात समझिए।
हम सुनिए, पंचदेव पूजा, पंचदेव पूजा में हमारे वहाँ केवल पांच देवताओं की,
हाँ। तो वो तो मैं आपकी बात समझ गया कि बिना कंप्लीट प्रोसेस की ये प्राण प्रतिष्ठा नहीं कर, लेकिन आप ये नहीं समझ रहे चौबीस का चुनाव भी तो है।
हाँ अब आप हाँ तो चुनाव से पहले इसीलिए दही और जलेबी परोसा जा रहा है जनता को।
हाँ। हाँ।
ये दही जलेबी है, खा करके पानी पियेंगे पेट झरेगा, और यही भगवान राम इनको दंडित करेंगे।
हाँ। हाँ।
जैसे आज कांग्रेस का पतन हुआ, वैसे इस बीजेपी पार्टी का भी पतन होना तय है।
हाँ। अब सब मिला जुला के हम थोड़ा सा इस बात को कंक्लूज करना चाहेंगे। ये कि भैया राम मंदिर बन रहा है, बहुत बढ़िया बात है, बहुत बेसब्री से, एक सनातनी होने के नाते बड़ा बेसब्री से इंतजार था, लेकिन क्या राम मंदिर बनने में प्रोसेस फॉलो हो रहा है, सर का क्वेश्चन था। और अब मैं मेन मुद्दे पे आता हूँ, क्योंकि मैं ग्राउंड रिपोर्टिंग करता हूँ और आप लोग जानते हैं बात कि विकास गोस्वामी जो है ग्राउंड रिपोर्टिंग करता है और वो चीज़ दिखाता है जो कोई नहीं दिखाता है, जो एसी के कमरों में नहीं दिखाया जाता है। और वो बातें जो है ये है सर कि राम मंदिर और हिंदुत्व और ब्ला एंड ब्ला के नाम पर गोरखपुर में, जी हाँ, मुख्यमंत्री का जिला, और अभी आपने बताया कि मुख्यमंत्री जी बेचारे इतने मेहनती हैं, इतना लगातार काम कर रहे हैं, इतने इतनी सारे काम कर रहे हैं कि उनको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है। और उस बात का फ़ायदा उठाते हुए गोरखपुर में जो अधिकारीगण हैं वो अपनी जिम्मेदारी कितना बढ़िया से निभा रहे हैं, कितना बढ़िया से ठेले वालों को उजाड़ रहे हैं कि अरे भाई अतिक्रमण हटाना बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो स्वरोजगार की बात मोदी जी कर, करते हैं, उस स्वरोजगार की वजह से अगर कोई ठेला लगा रहा है उसको जगह दिए बिना उसको उजाड़ देना, और जब आप बीसी के पास जाइए तो वो अपना आईएएस होने का रौब झाड़े, तो इससे बेकार बात क्या हो सकती है सर? डीएम फोन ना उठाए, इस जिले का डीएम फोन ना उठाए, इससे बेकार बात क्या हो सकती है? कानून व्यवस्था की बतिया मत छोड़िए करिए। इतना सारा चोरियां दिखाया, कौन सी चोरी में मतलब कि लाखों करोड़ों की चोरी की की घटना हुई है इस जिले में, लेकिन कानून व्यवस्था कहाँ पर है? मुख्यमंत्री के जिले में नहीं चोरों को डर है। तो जिधर आप जाएंगे, बाकी मेरे पास जितने फ़ोन आते हैं ज़मीन कब्जा को लेकर, उसकी तो बतिये छोड़ दीजिए। तो सब मिला जुला के हिंदुत्व के ना के पीछे ये सारी चीज़ें हो रही हैं। थोड़ा देख लीजिएगा, थोड़ा समझ लीजिएगा। अगर मौका मिले तो इन अधिकारियों से कहिएगा कि ये सिर्फ अपनी जेबें ना भरें, थोड़ा सा जनता के लिए भी सोच लें। बाकी जो है हिंदुस्तान जिंदाबाद, भारत माता की जय, जय जय श्री राम, सब कुछ जिंदाबाद, सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा है। जय हिंद।